देश में नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 यानी कि CAA को लागू करने संबंधी अधिसूचना को जारी कर दिया गया है। एनआरसी आने के बाद कई लोग भारत से बाहर हो जाएंगे। इनमें से कुछ लोगों को CAA के तहत नागरिकता दे दी जाएगी, लेकिन जिन लोगों को नागरिकता नहीं मिलेगी और जिनके पास ये भी सबूत नहीं होगा कि वो पहले किस देश में रहते थे, उनके पास रहने के लिए कोई देश ही नहीं होगा। तो कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये मास्टर स्ट्रोक था। भारत एट नाइन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। और जो आज सोशल मीडिया पर सुबह से ही ट्रेंड कर रहा था, आखिरकार वो पूरा हो गया है। जी हां, मोदी सरकार ने चुनाव से पहले बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है। लोकसभा चुनाव 2024 की घोषणा से पहले ही केंद्र सरकार की ओर से आज यानी कि सोमवार और तारीख 11 मार्च 2024 से देश में नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 यानी कि CAA को लागू करने संबंधी अधिसूचना को जारी कर दिया गया है। लेकिन सबसे पहले महत्वपूर्ण है कि CAA आखिर है क्या। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के लागू होने पर तीन पड़ोसी मुस्लिम बाहुल्य देशों पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए उन लोगों को भारत की नागरिकता मिल जाएगी जो दिसंबर 2014 तक किसी न किसी प्रताड़ना का शिकार होकर भारत आए। अब इसमें गैर मुस्लिम माइनॉरिटी हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई शामिल हैं। नागरिकता संशोधन बिल पहली बार 2016 में लोकसभा में पेश किया गया था। यहां से तो ये पास हो गया था, लेकिन राज्यसभा में अटक गया था। बाद में इसे संसदीय समिति के पास भेजा गया और फिर 2019 का चुनाव आ गया, फिर से मोदी सरकार बनी। दिसंबर 2019 में इसे लोकसभा में दोबारा पेश किया गया और इस बार ये बिल लोकसभा और राज्यसभा दोनों जगह से पास हो गया। 10 जनवरी 2020 को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई थी, लेकिन उस समय कोरोना की वजह से देरी हुई। क्या मंजूरी मिलने के 5 साल बाद CAA लागू हो पाएगा? सबसे बड़ा सवाल ये है। देखिए, CAA को लेकर साल 2020 से लगातार एक्सटेंशन लिया जा रहा है। दरअसल संसदीय प्रक्रियाओं की नियमावली के मुताबिक किसी भी कानून के नियम राष्ट्रपति की सहमति के 6 महीने के भीतर तैयार किए जाने चाहिए। ऐसा न होने पर लोकसभा राज्यसभा में अधीनस्थ विधान समितियों से विस्तार की मांग की जानी चाहिए। CAA के केस में 2020 से गृह मंत्रालय नियम बनाने के लिए संसदीय समितियों से नियमित अंतराल में एक्सटेंशन लेता रहा है। 9 राज्यों के डीएम को क्या अधिकार मिले हुए हैं? देखिए, पिछले 2 सालों में 9 राज्यों के 30 से ज्यादा जिला मजिस्ट्रेटों, गृह सचिवों को बड़े अधिकार दिए गए हैं। डीएम को 3 देशों से आए गैर मुस्लिम अल्पसंख्यक समुदायों को भारतीय नागरिकता देने की शक्तियां दे दी गई हैं।
नागरिकता गृह मंत्रालय की 2021 से 22 की रिपोर्ट के मुताबिक 1 अप्रैल 2021 से 31 दिसंबर 2021 तक इन गैर मुस्लिम अल्पसंख्यक समुदायों के कुल 1414 विदेशियों को भारतीय नागरिकता दी गई है। जिन नौ राज्यों में नागरिकता दी गई है वो गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और महाराष्ट्र हैं। नागरिकता किससे मिलेगी? देखिए, नागरिकता देने का अधिकार पूरी तरह से केंद्र सरकार के पास है। पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, अफगानिस्तान से आए जो हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई और पारसी धर्म से जुड़े शरणार्थियों को भारतीय नागरिकता दी जाएगी। जो लोग 31 दिसंबर 2014 से पहले आकर भारत में बस गए थे उन्हें ही नागरिकता मिलेगी। इस कानून के तहत उन लोगों को अवैध प्रवासी माना गया है जो भारत में वैध यात्रा यानी कि पासपोर्ट और वीजा के बगैर घुस आए हैं या फिर वैध दस्तावेज के साथ तो भारत में आए हैं लेकिन तय अवधि से ज्यादा समय तक यहाँ रुक गए हों। आवेदन करने की प्रक्रिया क्या हो सकती है? पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। इसके लिए ऑनलाइन पोर्टल भी तैयार किया गया है। आवेदकों को वो साल बताना होगा जब उन्होंने दस्तावेजों के बिना भारत में प्रवेश किया था। आवेदकों से कोई दस्तावेज नहीं मांगा जाएगा। नागरिकता से जुड़े किसी भी ऐसे मामले पेंडिंग है वो सब ऑनलाइन कन्वर्ट किए जाएंगे। पात्र विस्थापितों को सिर्फ पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। उसके बाद गृह मंत्रालय जांच करेगा और नागरिकता जारी कर देगा। विरोध आखिर क्यों हो रहा है? देखिए, CAA के बारे में जब से आपने सुना होगा, बहुत लोग बेहतर तरीके से जानते हैं। शाहीन बाग से तो और लोग इसे जानने लगे क्योंकि इसी को लेकर वहां पर विरोध रहा। और इसका विरोध क्यों हुआ ये महत्वपूर्ण है जानना। विपक्ष का कहना है इस कानून के जरिए खास तौर पर मुस्लिम समुदाय को निशाना बनाया जा रहा है। वो जानबूझकर अवैध घोषित किए जा सकते हैं। वहीं बिना वैध दस्तावेजों के भी बाकियों को जगह मिल सकती है। विपक्ष का तर्क है कि संविधान के अनुच्छेद 14 का उल्लंघन है जो समानता के अधिकार की बात करता है। हालांकि पूर्वोत्तर के पास अलग वजह है। वे मानते हैं कि अगर बांग्लादेश से आए अल्पसंख्यकों को नागरिकता मिली तो उनके राज्य के संसाधन बढ़ जाएंगे। एक बड़ा वर्ग ये भी कहता है कि पूर्वोत्तर के मूल लोगों के सामने पहचान और आजीविका का संकट भी पैदा हो जाएगा। पूर्वोत्तर के मूल निवासी यानी वहां बसे आदिवासी लोग CAA के विरोध में हैं। इन राज्यों में अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा शामिल हैं। इन सातों राज्यों के मूल लोग सजातीय हैं। इनका खान पान और कल्चर काफी हद तक मिलता है, लेकिन कुछ दशकों से यहाँ दूसरे देशों से अल्पसंख्यक समुदाय भी आकर बसने लगा है। खासकर बांग्लादेश और पाकिस्तान के अल्पसंख्यक बंगाली यहाँ आने लगे हैं। नॉर्थ ईस्ट में आखिर शरणार्थी क्यों बस गए हैं? नॉर्थ ईस्ट इस समय अल्पसंख्यक बंगाली हिंदुओं का गढ़ बन गया है। इनकी वजह भी सामने आई है। दरअसल पाकिस्तान के पूर्वी हिस्से में बड़ी संख्या में बंगाली भाषी बसे हुए थे, जिन पर लगातार हिंसा हो रही थी। वहां युद्ध हुआ और बांग्लादेश बन गया। लेकिन कुछ ही समय में बांग्लादेश में भी हिंदू बंगालियों पर अत्याचार होने लगे, क्योंकि ये देश में मुस्लिम बहुसंख्य है।
पाकिस्तान और बांग्लादेश में अत्याचार से परेशान होकर लोगों ने पलायन शुरू कर दिया और भागकर भारत आने लगे। इन लोगों को वैसे तो अलग अलग राज्यों में बसाया जा रहा था, लेकिन पूर्वोत्तर का कल्चर इन्हें अपने ज्यादा करीब लगा तो वो वहीं बसने लगे। चूंकि पूर्वोत्तर राज्यों की सीमा बांग्लादेश से सटी हुई है, इसलिए भी वहां से लोग आते हैं। अब अगर CAA होता है तो क्या बदल जाएगा? दरअसल मेघालय में वैसे तो गोरों और जैंतिया जैसी ट्राइबल मूल निवासी हैं, लेकिन अल्पसंख्यकों के आने के बाद वे पीछे रह गए। हर जगह माइनॉरिटी का दबदबा हो गया। इसी तरह त्रिपुरा में बोरोक समुदाय मूल निवासी हैं, लेकिन वहां भी बंगाली शरणार्थी भर चुके हैं। यहाँ तक कि सरकारी नौकरी में बड़े पद पर भी उन्हीं के पास जा चुके हैं। अब अगर CAA लागू होता है तो मूल निवासियों की बची कुची ताकत भी चली जाएगी। दूसरे देशों से आकर बसे हुए अल्पसंख्यक उनके संसाधनों पर कब्जा कर लेंगे। यही डर है जिसकी वजह से पूर्वोत्तर CAA का भारी विरोध कर रहा है। असम में क्या फर्क पड़ेगा? असम में 20 लाख से ज्यादा हिंदू बांग्लादेशी अवैध रूप से निवास कर रहे हैं। ये दावा साल 2019 में वहां के स्थानीय संगठन कृषक मुक्ति संग्राम कमेटी ने किया था। यही हालात बाकी राज्यों के भी हैं। आमतौर पर नागरिकता कैसे मिलती है? कानून कानूनन भारत की नागरिकता के लिए कम से कम 11 साल तक देश में रहना जरूरी है, लेकिन नागरिकता संशोधन कानून में तीन देशों के गैर मुस्लिमों को 11 साल की बजाय 6 साल रहने पर ही नागरिकता दे दी जाएगी। बाकी दूसरे देशों के लोगों को 11 साल का वक्त भारत में गुजारना होगा, भले ही फिर वो किसी भी धर्म के क्यों ना हो। बीजेपी के एजेंडे में CAA शामिल है पहले दिन से। CAA लागू करना बीजेपी की प्रतिबद्धता में शामिल है। बंगाल के बनगांव से बीजेपी सांसद शांतनु ठाकुर ने वही बात दोहराई है जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अपने CAA को लेकर बयान में कही थी। पिछले साल दिसंबर में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि बीजेपी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार CAA लागू करेगी और इसे कोई भी नहीं रोक सकता। शाह की इस टिप्पणी को तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर निशाना बनाया, जो CAA का जबरदस्त विरोध करती रही हैं। शाह ने कोलकाता में एक रैली में घुसपैठ, भ्रष्टाचार, राजनीतिक हिंसा, तुष्टिकरण के मुद्दों पर ममता बनर्जी के खिलाफ तीखे हमले किए थे और लोगों से टीएमसी की सरकार को बांग्लादेश से हटाने और 2026 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को जिताने की अपील की थी। CAA को लागू करने का वादा पश्चिम बंगाल में पिछले लोकसभा और विधानसभा चुनाव में भाजपा का एक प्रमुख चुनावी मुद्दा रहा है। अब प्रदर्शन कहाँ कहाँ हुआ था? दरअसल नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन होते हुए नजर आए। उत्तर से लेकर दक्षिण और पूर्व से लेकर पश्चिम के राज्यों में इस कानून और एनआरसी के खिलाफ लोग सड़कों पर उतर आए। इस कारण उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों के कई बड़े शहरों में धारा एक सौ चौवालीस में लगाई गई थी। इससे पहले प्रदर्शन ने हिंसक रूप भी लिया था। आपको बता दें कि 24 राज्यों के 50 से ज्यादा शहरों में लोगों ने प्रदर्शन किया। इस प्रोटेस्ट में कई लोगों की जान भी चली गई थी, कई लोग घायल हुए थे। पुलिस ने दर्जनों लोगों को गिरफ्तार भी किया था। दिल्ली की अगर बात कर लें तो नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ राजधानी दिल्ली में लोग लगातार प्रदर्शन करते हुए नजर आए। जामा मस्जिद के पास लोगों ने प्रदर्शन किया। भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर आजाद भी वहां पर पहुंचे हुए संविधान की कॉपी लेकर प्रदर्शन करते हुए नजर आए। यहाँ कुछ देर प्रदर्शन करने के बाद उत्तर पूर्वी दिल्ली के अन्य इलाकों में भी प्रदर्शन हुआ। लखनऊ में प्रदर्शन हुआ था।
इसके अलावा देखा जाए तो कोलकाता में प्रदर्शन हुआ, कड़ा प्रदर्शन हुआ। वहीं मुंबई में भी कड़ा प्रदर्शन यहाँ पर देखा गया और इसके अलावा हैदराबाद में भी लोग लगातार प्रदर्शन करते हुए नजर आए और ऐतिहासिक जगहों पर पहुंचे थे। चेन्नई में भी प्रदर्शन करते हुए लोग यहाँ पर पहुंचे हुए थे। दरअसल इस कानून को लेकर काफी प्रदर्शन बवाल हुआ, लेकिन ये मूल रूप से भारत के पड़ोसी देशों के लोगों को नागरिकता देने से जुड़ा कानून है। देश में रह रहे लोग इससे प्रभावित नहीं होंगे, लेकिन उसके बावजूद भी लोग शायद उस बात को समझ नहीं पाए, लेकिन कोरोना आ गया और फिर इसका असर धीरे-धीरे कम हो गया। विवाद यह है कि नागरिकता संशोधन अधिनियम में भारत के पड़ोसी देश अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के लोगों को भारतीय नागरिकता देने का प्रावधान है, जिन्हें धर्म के आधार पर परेशान किया गया है। इस कानून के तहत हिंदू, सिख, जैन, ईसाई, बौद्ध और पारसी लोगों को भारतीय नागरिकता दी जा सकती है। इस कानून में मुसलमानों का जिक्र नहीं होने से विवाद होता रहा है। इस वजह से सरकार पर धार्मिक भेदभाव का आरोप भी लगा है। एनआरसी से जोड़ रहे लोग, जी हाँ, इस कानून को एनआरसी से जोड़कर भी देखा गया है। इस आधार पर कहा जा सकता है कि एनआरसी के जरिए लोगों से भारतीय नागरिकता छीनी जाएगी और फिर CAA के जरिए उन्हें फिर से नागरिकता दी जाएगी। इस प्रक्रिया में मुसलमानों को देश से बाहर कर दिया जाएगा। हालांकि CAA में पड़ोसी देश के लोगों को नागरिकता देने का प्रावधान है। फायदा किससे होगा? CAA से फायदा भारत के पड़ोसी देशों में रह रहे लोगों को होगा। पाकिस्तान, बांग्लादेश या अफगानिस्तान में जिन लोगों को धर्म के आधार पर परेशान किया जा रहा है, उनको आसानी से भारतीय नागरिकता मिल जाएगी। नुकसान किसे होगा? इस कानून से किसी को सीधा नुकसान नहीं होने वाला है। हालांकि पड़ोसी देशों के लोग आने पर भारत की आबादी बढ़ेगी। मौजूदा समय में भारत दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश है। पड़ोसी देशों से लोगों के आने पर देश के संसाधनों पर दबाव पड़ेगा। इसका असर देश की जनता पर भी पड़ सकता है। धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन, इस कानून पर धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन करने के आरोप लगाए गए हैं। भारतीय संविधान के मुताबिक देश में किसी के साथ भी धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। हालांकि इस कानून में मुसलमानों को नागरिकता देने का प्रावधान है नहीं। इस वजह से धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन करने की बात भी कही जा रही है। एनआरसी से जुड़ी चिंता क्या है? CAA को एनआरसी से जोड़ा जाता रहा है। आलोचकों का मानना है कि CAA लागू करने के बाद सरकार एनआरसी लागू करेगी करेगी। इसके बाद ऐसी स्थिति बनेगी जिसमें भारत की नागरिकता धर्म के आधार पर तय हो जाएगी। राष्ट्रहीनता का डर, आलोचक ये कहते हैं कि एनआरसी आने के बाद कई लोग भारत से बाहर हो जाएंगे। इनमें से कुछ लोगों को CAA के तहत नागरिकता दे दी जाएगी, लेकिन जिन लोगों को नागरिकता नहीं मिलेगी और जिनके पास ये भी सबूत नहीं होगा कि वो पहले किस देश में रहते थे, उनके पास रहने के लिए कोई देश ही नहीं होगा। वैश्विक प्रतिक्रिया क्या है? इस कानून को लेकर अंतर्राष्ट्रीय निकायों और मानवाधिकार संगठनों ने भी भारत सरकार की आलोचना की थी। मानवाधिकार उल्लंघन और धार्मिक भेदभाव को लेकर भी आलोचना हुई है। ध्रुवीकरण की चिंता क्या है? इस कानून के जरिए वोटों का ध्रुवीकरण करने की भी आशंका जताई जा रही है। इस कानून के जरिए सत्ताधारी पार्टी बहुसंख्यक मतों को अपने पक्ष में इकट्ठा कर रही है। हाशिए पर चले जाने का डर, इस कानून के आने से मुसलमानों को हाशिए पर चले जाने का डर है। इस कानून को लेकर अल्पसंख्यक समुदाय के डर और इसे लागू होने के बाद उसके अंदर असुरक्षा की भावना बढ़ती जा रही है और इसी वजह से इसका विरोध लगातार हो रहा है। अब देश में CAA लागू हो चुका है।
नागरिकता संशोधन अधिनियम के तहत 31 दिसंबर 2014 से पहले भारत में बसे बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आए हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाइयों सहित प्रताड़ना झेल रहे गैर मुस्लिम प्रवासियों को भारतीय नागरिकता देना है। ये दिसंबर 2019 में संसद से पारित हो गया था। इसे राष्ट्रपति से भी मंजूरी मिल गई थी। विधेयक भारत में किसी भी अल्पसंख्यक के खिलाफ नहीं है और प्रत्येक भारतीय नागरिक के अधिकारों को समान रूप से संरक्षित करता है। छह राज्य विधानसभा में CAA के खिलाफ प्रस्ताव रख चुके हैं। देश में लागू किए गए नागरिकता विधेयक 2019 CAA के विरोध में छह राज्यों की ओर से प्रस्ताव भी विधानसभा में पारित किए जा चुके हैं। इनमें से केरल विधानसभा, पंजाब, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, पुडुचेरी, तेलंगाना प्रमुख रूप से शामिल हैं। तो सरकार ने तो बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है। विपक्ष लगातार सरकार को घेर रहा है कि जानबूझकर चुनाव से पहले इतनी बड़ी घोषणा की गई है। हालांकि सुबह से ही सुबगाहट थी कि बहुत जल्द CAA लागू हो जाएगा, लेकिन एकदम से खबर आई और देश में हलचल मच गई, देश की राजनीति में हलचल मच गई। इसके अलावा देखिए नॉर्थ ईस्ट में क्योंकि सबसे ज्यादा बवाल था, वहां से लोग लगातार CAA के खिलाफ थे, वहां पर काफी ज्यादा सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इसके अलावा दिल्ली के शाहीन बाग में सबसे ज्यादा सुरक्षा बढ़ा दी गई है। फ्लैग मार्च वहां पर निकाला जा रहा है क्योंकि वहां पर भी लोग धरने पर बैठे थे और पूरा रोड दो महीने तक उन लोगों ने ब्लॉक कर दिया था। आखिरकार 2019 में जो होना था वो अब 2024 में हुआ है। देश भर में CAA लागू हो गया है। तो कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये मास्टर स्ट्रोक था और आखिरकार बीजेपी के प्रायोरिटी पर ये था और वो बीजेपी ने पूरा कर दिया है। कमेंट करके जरूर बताएं कि CAA लागू हो चुका है, क्या इससे देश में कुछ बदलाव होगा, क्या ये वाकई मास्टर स्ट्रोक है या फिर चुनावी फायदा उठाने के लिए फैसला चुनाव से पहले लिया गया है, या ये भारत के लिए बेहतर है।